आज हम आप लोगों को यूपी बोर्ड में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण NCERT पैटर्न पर आधारित जीव विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में चर्चा करेंगे। आज हम शुरुआत करते हैं क्लास ट्वेल्थ के जीव विज्ञान में जीवों में जनन से। आज हम जानेंगे कि ये जीवों में जनन किस प्रकार से होता है, कितने प्रकार से होता है, अर्थात इसकी विधियाँ कौन-कौन सी हैं। तो आइए चलते हैं। कक्षा बारह का पहला लेसन है जीवों में जनन। सर्वप्रथम इस लेसन से यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि जीवों के लिए जनन क्यों अनिवार्य है। माय डियर स्टूडेंट, जनन जीवों का एक अति महत्वपूर्ण लक्षण है। ये एक अति आवश्यक जैविक प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा न सिर्फ जीवों की उत्तरजीविता में मदद मिलती है, बल्कि इससे जीव जाति की निरंतरता भी बनी रहती है। जनन जीवों के अमरत्व में भी सहायक होता है। प्राकृतिक मृत्यु हो, जीर्णता के कारण होने वाले जीवहास की आपूर्ति हो, ये सभी जनन द्वारा ही संभव होता है। जानने जनन से जीवों की संख्या बढ़ती है। जनन एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा लाभदायक विभिन्नताएँ एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक स्थानांतरित होती हैं। अतः जनन जैव विकास में भी सहायक होता है। इन समस्त कारणों के आधार पर कहा जा सकता है कि जनन जीवों के लिए अनिवार्य है। अब बात आती है कि जनन की अच्छी विधि कौन सी है और क्यों। तो डियर स्टूडेंट, जनन प्रायः सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है, जिसे हम लोग लैंगिक जनन के नाम से जानते हैं, इसी को जनन की श्रेष्ठ विधि माना गया है। लैंगिक जनन के दौरान गुणसूत्रों की अदला बदली होती है, जिससे युग्मकों में नए लक्षण विकसित होते हैं तथा नए जीव का विकास होता है जो अपने जनकों से भिन्न होता है। लैंगिक जनन जैव विकास में सहायक होता है। लैंगिक जनन द्वारा जीवों के जीवित रहने के अवसर अधिक होते हैं, क्योंकि आनुवांशिक विभिन्नताओं के कारण जीव अधिक क्षमतावान होता है। लैंगिक जनन में जीवों की संख्या भी बढ़ती है, अतः लैंगिक जनन ही जनन की अच्छी विधि है।
कायिक जनन, जिसे हम लोग वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के नाम से भी जानते हैं, अलैंगिक जनन की एक ऐसी विधि होती है जिसमें पौधे के कायिक भाग से एक नए पौधे का निर्माण करते हैं। अतः इसमें एक ही जनक भाग लेता है तथा इसके द्वारा उत्पन्न संतति आनुवांशिक व आकारिकी में अपने जनक के समान होती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कायिक जनन वास्तव में प्रारूपिक अलैंगिक जनन है। अगला क्वेश्चन पूछा जाता है इसी लेसन से कि कायिक प्रवर्धन से आप क्या समझते हैं, कोई दो उपयुक्त उदाहरण दो। बच्चों, ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो यूपी बोर्ड में इसके पहले भी पूछे जा चुके हैं। कायिक प्रवर्धन किसे कहते हैं? कायिक प्रवर्धन को इंग्लिश में माइक्रो प्रोपेगेशन भी कहते हैं, वेजिटेटिव माइक्रो प्रोपेगेशन के नाम से भी हम इसको जानते हैं। ये होता क्या है? तो बच्चों, कायिक प्रवर्धन जनन की एक ऐसी विधि है जिसमें पौधे के शरीर का कोई भी कायिक भाग प्रवर्धक का कार्य करता है तथा नए पौधे में विकसित हो जाता है। मात्र पौधे के कायिक अंग जैसे जड़ है, तना है, पत्ती है या कलिका आदि से एक नए पौधे का पुनर्जनन करके एक कायिक प्रवर्धन नए पौधे का एक पुनर्जनन करके क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। और इसी निर्माण की प्रक्रिया को कायिक जनन कहते हैं या कायिक प्रवर्धन कहते हैं। कायिक प्रवर्धन दो, दो प्रकार से होता है। एक तो तुम्हारा कृत्रिम कायिक जनन, दूसरा प्राकृतिक कायिक जनन। इसको हम आगे चर्चा करेंगे। यहाँ पे पूछा गया है कि कोई दो उदाहरण बताइए कायिक जनन के। तो एक तो है तुम्हारा ब्रायोफिलम, जिसे हम लोग अजूबा कहते हैं। तो अजूबे की जो पत-, पौधों की पत्तियों के किनारे पादप काय पाए जाते हैं, कलिकाएं पाई जाती हैं, उनसे एक नए पौधे अलग होकर नए पौधे का रूप लेते हैं। उन्हीं कलिकाओं से एक नए पौधे का जन्म होता है। आलू के आपने देखा होगा कंद ऊपर में जो उपस्थित पर्वसंधियाँ होती हैं, नोड्स पाए जाते हैं, कायिक प्रवर्धन में सहायक होती हैं और पर्वसंधियों में कलिकाएँ स्थित होती हैं तथा प्रत्येक कलिका एक नए पौधे को जन्म देती है। अगला क्वेश्चन है कि प्रत्येक पुष्पीय पादप के भाग को पहचानिए तथा ये भी लिखिए कि वो अगुणित है या द्विगुणित। अगुणित मतलब कि इसमें एन गुणसूत्र पाए जाते हैं कि या टू एन गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो पहली बात तो हम आपको बता दें कि पुष्प के भाग कौन-कौन से होते हैं। तो पुष्प का भाग जैसे ओरी हो गया, इसे अंडाशय हम लोग कहते हैं, एंथर हो गया जिसे हम परागकोश कहते हैं, ओवा हो गया अंडडिंब के नाम से भी जानते हैं, एक पोलन ग्रेन हो गया जिसे हम परागकण कहते हैं, और एक भाग होता है मेल गैमेट जिसे नर युग्मक कहते हैं, और एक होता है जाइगोट जिसे हम लोग युग्मनज कहते हैं। माय डियर स्टूडेंट, जो ओवरी होता है वो दो गुणित होता है, परागकोश भी दो गुणित होता है, लेकिन अंड डिंब जो होता है ओवा वो सिंगल होता है, मतलब कि उसमें गुणसूत्रों की संख्या केवल एन पाई जाती है। परागकण भी जो होता है वो भी एन गुणित होता है, अर्थात ये कह सकते हैं कि पराग गुणसूत्रों की संख्या एक होती है। नर युग्मक जो होते हैं वो भी एक उसमें भाग लेता है, पार्टिसिपेट करता है फर्टिलाइजेशन की क्रिया में। जो युग्मनज होता है जाइगोट, ये दो गुणित होता है। क्यों? क्योंकि जो युग्मनज होता है वो शुक्राणु और अंड के मिलने से बनता है, और शुक्राणु और अंड के मिलने के बाद ही ये संरचना युग्मनज या जाइगोट कहलाती है। और इसमें जो गुणसूत्रों की संख्या होती है वो होती है टू एन। आगे चलते हैं बच्चों, अगला क्वेश्चन है कि एक पुष्प में निषेचन के पश्चात क्या-क्या परिवर्तन देखे जाते हैं। तो सबसे पहले पुष्पी पौधों पौधों में दोहरा निषेचन तथा त्रिक संलयन होता है। इसके फलस्वरूप भ्रूण कोश में द्विगुणित युग्मनज तथा द्विगुणित प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक बनता है। इनसे क्रमशः भ्रूण तथा भ्रूणपोष बनता है। भ्रूणपोष विकासशील भ्रूण को पोषण प्रदान करता है और इसके साथ साथ बीजांड में निम्नलिखित परिवर्तन होते हैं, जैसे कि बीजांड जो होता है वो बीज में बदल जाता है और अंडाशय फल में बदल जाता है। तो हम इसको इस तरह समझ सकते हैं कि फल का जो बीजांड वृंत होता है, जो बीजांड वृंत भाग होता है वो बीज वृंत बनाता है, और जो अध्यावरण होता है फल का भाग, पुष्प का जो भाग होता है वो बीजावरण बनाता है, और जो अंड द्वार होता है वो बीज द्वार बनाता है। बीजांड काय किसे कहते हैं, ये क्या है? तो बीजांड काय प्रायः नष्ट हो जाता है। कभी-कभी भोजन संचित होने के कारण पेरिस्पर्म ये बीजांडकाय बना लेते हैं। भ्रूण कोश किसे कहते हैं? अंड कोशिका के द्वारा ही भ्रूण का निर्माण होता है, जिसे हम लोग एम्ब्रियो कहते हैं। और इसका निर्माण होता कहाँ है? एम्ब्रियो सेक में, अर्थात भ्रूण कोश में। सहायक कोशिकाएँ जो होती हैं वो नष्ट हो जाती हैं, प्रतिमुख कोशिकाएँ जो होती हैं वो भी नष्ट हो जाती हैं। ध्रुवीय केंद्रक भ्रूणपोष बनाता है, जहाँ पर भ्रूण का निर्माण होता है। अंड अंडाशय की भित्ति फल भित्ति बनाती है, ये बात सही है। इसकी परिभाषा भी होती है कि भ्रूण के परिपक्व भाग को या पुष्प के परिपक्व भाग को क्या कहते हैं? फल कहते हैं, या ये कह सकते हैं कि अंडाशय की परिपक्व भाग को फल कहते हैं। बीज में भ्रूण सुषुप्तावस्था में रहता है। बीज चारों ओर से बाह्य कवच तथा अंतः कवच से बने अध्यावरण से घिरा होता है। भ्रूण बीज पत्रों के माध्यम मध्य में स्थित होता है। फलभित्त बीज संरचना के आधार पर फल सरस अथवा शुष्क होते हैं। अब हम जानते हैं द्विलिंगी पुष्प, बाइसेक्सुअल फ्लावर के बारे में सुने होंगे आप। कैसे पहचानेंगे कि कौन सा पुष्प द्विलिंगी होता है? जब पुष्प में पुमंग तथा जायांग दोनों उपस्थित हों, किसी भी पुष्प में पुमंग तथा जायांग दोनों उपस्थित हों तो पुष्प द्विलिंगी कहलाएगा। वो पुष्प को हम क्या कहेंगे? द्विलिंगी। और द्विलिंगी पुष्पों की जो लक्षण होते हैं वे कई प्रकार के पुष्प होते हैं। जैसे हम सरसों के पुष्प को ले लेते हैं, मूली ये भी आपका द्विलिंगी है, मटर ये भी आपका द्विलिंगी पुष्प है, और अमलतास, सेम, गुड़हल ये सभी आपके दो लिंगी पुष्प हैं। साथ में जान लेते हैं सरसों का जो वनस्पतिक नेम है, बॉटनिकल नेम है, वो क्या है। सरसों को वनस्पति भाषा में कहते हैं ब्रेसिका कंपेस्ट्री, मूली को रेफेनस सटाइवस, मटर को बॉटनिकल नेम में बोला जाता है पाइसम सटाइवम, सेम का भी बॉटनिकल नेम है डॉलीकोस लबलब, अमलतास को कहते हैं केसिया फिस्टुला, और गुड़हल जो होता है उसका वैज्ञानिक नाम है हिबिस्कस रोजा सिंसेसिस। बच्चों आगे चलते हैं। बोर्ड में सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है ये कि किसी भी कुकुरबिटा पादप के कुछ पुष्पों की जांच कीजिए और पुंकेसरी या स्त्री केसरों पुष्पों को पहचानने की कोशिश कीजिए। कैसे पहचानेंगे कि कौन पुंकेसर है, कौन सा स्त्री केसर है? तो माय डियर स्टूडेंट, मादा पुष्प में जो पुमंग भाग होता है वो अनुपस्थित होता है। कभी भी पूछे कि पुमंग क्या होता है, पुमंग उप किसमें उपस्थित होता है? नर पुष्प में। और पुमंग मादा पुष्प में होता है जायांग। तो ये दिया कि मादा पुष्प के के जो खासियत होती है उसमें जायांग त्रिअंडपी, युक्तांडपी, एक कोष्ठ की तथा अधोवर्ती अंडाशय से बना होता है। इसमें भित्तिलग्न बीजांडा न्यास होता है। अंडाशय से विकसित सरल सरस फल पेपो कहलाता है।
एक लिंगी पुष्प जैसे होते हैं, पौधे होते हैं, जैसे मक्का ले लिया आपने, मक्का को बॉटनिकल नेम में कहते हैं जिया मेज। खजूर है, इसका बॉटनिकल नेम है फिनिक्स सिल्वेस्ट्रिक। पपीता को कहते हैं कैरिका पपाया। और नारियल का बॉटनिकल नेम है कोकोस न्यूसीफेरा। मतलब कि ये सभी एक लिंगी पौधे होते हैं। द्विलिंगी पौधे के बारे में हमने ऊपर बताया ही है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि मुकुलन, जिसमें हम लोग इंग्लिश में कहते हैं बडिंग, मुकुलन क्या है? इस प्रकार का विभाजन ईस्ट एवं कुछ जीवाणुओं में पाया जाता है। कह सकते हैं कि एक प्रकार का ये विभाजन है जिसके फलस्वरूप एक नए जीव का निर्माण होता है। इस प्रक्रिया में कोशिका में बाह्य वृद्धि होकर एक या एक से अधिक छोटी रचनाएँ बन जाती हैं तथा केंद्रक सूत्री विभाजन द्वारा विभाजित होकर दो भागों में बढ़ जाता है। कुछ वैज्ञानिकों के अनुसार केंद्रक का ये विभाजन अर्धसूत्री विभाजन भी कहलाता है। प्रत्येक मुकुल मातृ कोशिका से अलग होकर ईस्ट की नई कोशिका में परिवर्तित हो जाती है। इस क्रिया को ही मुकुलन कहते हैं। जब ये ऊर्ध्व रचनाएँ अपनी मातृ कोशिकाओं से अलग नहीं होती तो श्रृंखला बनाती हैं, जिसे हम सीडोमाइसिलियम कहते हैं, परंतु अंत में ये अलग हो ही जाती है। अब आगे बात करते हैं कायिक जनन कितने विधियों के द्वारा होता है। तो कायिक जनन की दो विधियाँ बड़ी महत्वपूर्ण हैं, जिसे हम लोग एक तो कलम लगाने वाले विधि से जानते हैं, एक हम दाब लगाने के विधि से जानते हैं। पौधों में जनन की विधियाँ, पौधों में मुख्य रूप से जनन की निम्नलिखित विधियाँ पाई जाती हैं। कौन कौन सी? एक तो तुम्हारा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अलैंगिक जनन। अलैंगिक जनन किसे कहते हैं? ये एक जनन एक सामान्य प्रकार का है जिसमें केवल एक ही जीव या जनक भाग लेता है। इस विधि में वयस्क बनने के बाद जीव अपनी हूबहू प्रतिलिपियों के रूप में संततियाँ उत्पन्न करता है। अतः जनक तथा संततियों के बीच आनुवांशिक पदार्थ एवं लक्षणों में कोई अंतर नहीं होता है। इसलिए अलैंगिक जनन के फलस्वरूप उत्पन्न संततियों को क्लोन कहते हैं। ऐसा जनन अपेक्षाकृत तीव्र दर से होता है। इसके लिए शरीर में कोई विशिष्ट ऊतक या अंग नहीं होते हैं। लैंगिक जनन किसे कहते हैं, जिसे हम लोग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के नाम से जानते हैं।
लैंगिक जनन की प्रक्रिया जटिल होती है। इसके लिए शरीर में विशेष प्रकार के जननांग होते हैं। शरीर की सामान्य दैहिक कोशिकाओं से भिन्न प्रकार की दो अगुणित कोशिकाओं का संयुग्मन लैंगिक जनन की आधारभूत प्रक्रिया होती है। इस अगुणित कोशिकाओं को लैंगिक कोशिकाएँ या युग्मक कहते हैं। शरीर की दैहिक कोशिकाएँ द्विगुणित होती हैं। लैंगिक कोशिकाएँ प्रमुख जननांगों की जनन कोशिकाओं द्वारा द्विगुणित होती हैं और विशेषकर ये अर्धसूत्री विभाजन से बनती हैं। इनके बनने की इस प्रक्रिया को युग्मनज कहते हैं। युग्मनज में भाग लेने वाले दो लैंगिक कोशिकाएँ भिन्न प्रकार की होती हैं। एक नर युग्मक होगा तो दूसरी मादा युग्मक कोशिका होगी। इनके संयुग्मन से बनी द्विगुणित कोशिका को युग्मनज या जाइगोट के नाम से हम लोग जानते हैं। इसी से नई संतान का प्रारंभ होता है। जनन कोशिकाओं के अर्धसूत्री विभाजन द्वारा बनी युग्मक कोशिकाओं में जनन कोशिकाओं के जोड़ीदार अर्थात समजात गुणसूत्रों का बंटवारा नियमित एवं संयोगिक होता है। फिर युग्मनजों के बनने में नर व मादा युग्मक का संयुग्मन भी संयोगित होता है। इनके कारण युग्मनजों के जीन प्रारूप जनन कोशिकाओं के जीन प्रारूपों से कुछ भिन्न होते हैं। इसी कारण है कि लैंगिक जनन के फलस्वरूप बनी संतति माता-पिता से थोड़ी भिन्न दिखाई देती है। सूक्ष्म प्रवर्धन किसे कहते हैं, जिसे हम लोग माइक्रो प्रोपेगेशन के नाम से जानते हैं। बच्चों, माइक्रो प्रोपेगेशन कायिक प्रवर्धन की सबसे आधुनिक विधि है। इस विधि में मात्र पौधे के थोड़े से ऊतक से हजारों की संख्या में पौधे को प्राप्त किया जा सकता है। ये विधि ऊतक तथा कोशिका संवर्धन तकनीक पर आधारित है। इस विधि में होता क्या है कि जिस पौधे से प्रवर्धन हम कराना चाहते हैं उसके किसी एक भाग से उसका एक टिश्यू ले का छोटा सा भाग अलग कर लिया जाता है। जब इस ऊतक की अजन्म परिस्थितियों में किसी उचित संवर्धन के माध्यम से में वृद्धि कराते हैं और ये ऊतक पोषक पदार्थों का अवशोषण करके वृद्धि करता है, जिससे कोशिकाओं के गुच्छे बन जाते हैं, जिन्हें हम कैलस कहते हैं। इस कैलस को लंबे समय तक गुणन के लिए सुरक्षित रखा जाता है। आवश्यकता पड़ने पर कैलस का एक छोटा टुकड़ा दूसरे ऐसे माध्यम पर स्थानांतरित कर लिया जाता है जहाँ पर वृद्धि करके नए पौधे के रूप में विकसित होता है। इस पादप को निकालकर मृदा में लगा दिया जाता है और इस विधि में एक बार ऊतक संवर्धन करके लंबे समय तक पौधे प्राप्त किए जाते हैं और ये अधिक संख्या में प्राप्त होते हैं। ये विधि आर्किड्स कॉर्न कॉर्नेसेंस या गुला गुलदाउदी एवं सतावर में अधिक सफल होते हैं। इस विधि से मशरूमों का भी संवर्धन किया जाता है। मशरूम क्या है? मशरूम एक मृतोपजीवी है। मृतोपजीवी जिसे हम लोग कुकुरमुत्ता की प्रजाति के उसमें रखते हैं। पौधों में कायिक जनन किस प्रकार से होता है? कायिक जनन प्रजनन की अथवा नए पौधे के पुनर्निर्माण की प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया में नया पौधा मातृ पौधे के किसी भी कायिक भाग से बनता है। इसके सभी लक्षण व गुण मातृ पौधे के समान ही होते हैं। कायिक जनन को कायिक प्रवर्धन के नाम से भी जाना जाता है। मातृ पौधे के कायिक अंगों द्वारा नए पादपों का बनना कायिक जनन या कायिक प्रवर्धन कहलाता है। ये क्रिया निम्न पादपों में समानता रूप से देखने को मिलती है, जबकि उच्च श्रेणी के पौधों में ये केवल दो प्रकार से होती है। एक तो प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन, जिसे नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपेगेशन कहते हैं, दूसरा कृत्रिम कायिक प्रवर्धन। अब बात आती है कि प्राकृतिक कायिक प्रवर्धन होता कैसे है। तो my dear student, ये क्रिया प्रकृति में मिलती है। इस क्रिया के अंतर्गत पादप का कोई अंग अथवा रूपांतरित भाग मातृ पौधे से अलग होकर नया पौधा बनाता है। ये क्रिया अनुकूल परिस्थितियों में होती है। पौधे का कायिक भाग जैसे जड़, तना व पत्ती इस क्रिया में भाग लेते हैं। ये भाग इस प्रकार से रूपांतरित होते हैं कि वे अंकुरित होकर नया पौधा बना सकें। विभिन्न प्रकार प्राकृतिक कायिक प्रवर्धनों की विधियाँ अग्रवत हैं। तो हम कायिक प्रवर्धन की कई विधियाँ अपना सकते हैं, जैसे भूमिगत तना द्वारा, अर्धवायवीय तना द्वारा और मूल द्वारा। भूमिगत तना के द्वारा हम कायिक प्रवर्धन को कैसे सफल बना सकते हैं? तो तने का मुख्य भाग अथवा कुछ भाग भूमिगत वृद्धि करता है तथा एक प्रकार से भोजन संग्रह करने वाले अंग के रूप में रूपांतरित हो जाता है, परंतु इस पर कच्छत कलिकाएँ मिलती हैं जिनमें नया पौधा विकसित होता है।
शाखाएँ निकलती तो हैं जो मृदा से बाहर आकर नया पौधा बना लेती हैं। उदाहरण के लिए हम आपको कुछ पौधों के नाम बताएँगे, जैसे आलू। आलू का कंद किस प्रकार से इस पर कुछ आंख जैसी संरचना निकल आती है जिसमें कच्छक कलिका शल्क पत्रों से ढकी रहती हैं। ये कच्छक कलिकाओं को अनुकूल समय में अंकुरित होकर नया पौधा बना लेती हैं। निश्चित पर्व संधियाँ नहीं मिलती हैं। भूमिगत तने में एक कंद हो गया, दूसरा प्रकंद। प्रकंद जैसे तुम्हारे अदरक का प्रकंद हो गया, हल्दी का प्रकंद होगा, इसके द्वारा भी एक नए पौधे का हम निर्माण करते हैं। घन कंद, घन कंद में जैसे अरबी आप लोगों ने देखा होगा, केसर देखा होगा, जिमीकंद देखा होगा, इन्हें घन कंद के श्रेणी में रखा गया है। इनके माध्यम से भी हम नए पौधे का निर्माण कर सकते हैं। सलकंद, अब सलकंद को शकरकंद मत समझ लीजिएगा। सलकंद का मतलब बल्ब, अर्थात ऐसे पौधे जैसे लहसुन है, प्याज है, ट्यूलिप है, रजनीगंधा आदि पौधे हैं। इन पौधों के रसीले गूदेदार शल्क पाए जाते हैं इन पौधों में, और उन्हीं शल्क पत्रों के कच्छक में कच्छस्थ कलिकाएँ होती हैं जो नए पौधे को जन्म देती हैं। अर्धवायवीय तना द्वारा कैसे हम नए पौधे का निर्माण कर सकते हैं? तो ये तना भूमि के समांतर क्षैतिज वृद्धि करता है। प्रत्येक पर्वसंधि नोड से जुड़े तथा प्ररोह निकलते हैं। कभी-कभी पर्वसंधि का कुछ भाग मृदा में अथवा जल में मिलता है। उदाहरण के लिए जैसे ऊपरी भूस्तरीय। अब ऊपरी भूस्तरीय में कौन-कौन से पौधे आते हैं? जैसे जो ऊपरी छछड़े होते हैं, बिल्कुल फैले हुए होते हैं, जैसे दूब घास, खट्टी बूटी, सेंटेला आदि बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जो इसके आपको मिल जाएँगे, जो अर्धवायवीय भागों के माध्यम से ही नए पौधे का निर्माण करते हैं। भूस्तरीय, इसमें जैसे मान लीजिए जो पर इस इस प्रकार के पौधों में पर्वसंधियाँ जड़ें में होती हैं, अर्थात जड़ें जो होती हैं वायवीय भाग वायवीय भागों से निकलती हैं। भूस्तरीय के टूटने पर प्रत्येक वायवीय शाखा स्वतंत्र पौधा बना जा, बन जाती है। उदाहरण में जैसे अरबी हो गया, केला हो गया है आपका, इस ये सारे चीज़ें हैं। भूस्तरीय में जैसे आपका समुद्र शोक हो गया, पिस्टिया हो गया, ये जलोद्भिद भूस्तरीय जब कभी आए तो समझ लीजिए जलोद्भिद पौधों की बात कर रहा, अर्थात जलोद्भिद जैसे मान लो जलकुंभी है, काई है, मतलब जो जल में पाए जाते हैं। मूल द्वारा कैसे हम कुछ पौधों के मूल अर्थात जड़, मूल को हम लोग जड़ कहते हैं, कायिक प्रवर्धन कराते हैं, जैसे शकरकंद, सतावर, डहेलिया, याम, परवल, कुंदरू आदि में अपस्थानिक कलिकाएँ निकलती हैं और जो नया पौधा बनाने में सक्षम होती हैं। कुछ काष्ठीय पौधों की जड़ें जैसे मुराया, एल्बिजिया, शीशम आदि से भी प्ररोह निकलते हैं, जिनकी वृद्धि नए पौधों के रूप में होती है। पत्तियों के द्वारा आप लोग सोच रहे होंगे कैसे नए पौधों का निर्माण होता है, तो my dear student जी बिल्कुल सही कहा कि पत्तियों के द्वारा भी नए पौधे का निर्माण होता है। पत्तियों द्वारा कायिक प्रवर्धन समानता कम ही मिलता है। कुछ पौधे जैसे ब्रायोफिलम तथा क्लेंचो में जो पत्तियां होती हैं उनके किनारों पर पत्र कलिकाएं बन जाती हैं और यही पत्र कलिकाएँ छोटे-छोटे पौधे विकसित करने में सक्षम होते हैं। बिगोनिया अथवा एलिफेंट ईयर प्लांट में पत्र कलिकाएँ पर्णवृंत तथा शिराओं आदि पर पूर्ण सतह पर निकलती हैं। I hope student आप लोगों को समझ में आया होगा। आज हम आपके लिए बायोलॉजी क्लास ट्वेल्थ का पहला चैप्टर लेकर आए थे और आगे हम इसी प्रकार प्रत्येक चैप्टर के बारे में विस्तृत जानकारी हासिल करेंगे। एक बार आप यदि इस वीडियो को देख लेंगे तो ये बात की गारंटी है कि आपको शत प्रतिशत और जो क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं वो बोर्ड में इन्हीं क्वेश्चनों से या इन्हीं प्रकार के क्वेश्चनों से छांट कर निकाले जाते हैं। कई बार ये क्वेश्चन पूछे गए हैं तो हम अपने संस्करण में सिर्फ उन्हीं क्वेश्चनों का चर्चा करेंगे जिन क्वेश्चनों का पहले जिक्र यूपी बोर्ड में हो चुका है, अर्थात यूपी बोर्ड में आए हैं। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अगले टॉपिक का इंतज़ार करिए, अगले टॉपिक को हम लेके आएंगे बहुत जल्द, क्लास ट्वेल्थ का नेक्स्ट लेसन लेके आएंगे। और आप लोगों को ये कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे SP Biology sir channel को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर भी करिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक ये पहुंच सके और इसका लाभ उठा सकें। तो इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, नमस्कार।